केरी बांद के समी खांट खाला में अबेज तरीके से जो मस्जिद का रिमान किया गया था सासन प्रसासन की आदिश अंसार आज उनी लोगों के द्वारा उसे द्वस्त कर दे गया देखिए ग्राउंड जीरों से उन्हा गाउं की ओर की एक रिपोर्च उन्याल जी यहां पर तो यह अबेज मस्जिद आज हटवाई गई इसे द्वस्त क्या गिया इस पर आपका क्या कहना है और कैसा लग रहा है आपको आज यह अधर्म बाद धर्म की जीत है और इसके लिए मैं सासन प्रसासन और को धन्यवाद देना चाहूंगा जिस परकार से गंभीरता के साथ उन्होंने इस बिंदु को लिया है और सासाथ में जो हमारा यहां पर मुस्लिम भाई है उसको भी उसका भी मैं सादूबाद धन्यवाद देना चाहूंगा जो पाणों की मान मर्यादा है पाणों के अंदर जो सबाव है जिस परकार से हमारा पाण का मुस सब्सक्राइब वहां जो हमारे तुमारे टोपाल जी है हमारे यहां पर रगुबीर जी रावाजी हैं तमाम यह लोग भी इसकाम में लंबे सब्सक्राइब लगे रहे हैं और आज जब इस्तित्यां यह बनी उसको लेते वे पिर हमने बढाने काम किया कुछ समय पूर में उग्र अंद्रुम में करना पड़ा अपनी बात को रखने करना पड़ा तो आज सासन प्रसासन जागा है और सासन प्रसासन आज हमारे बीच में जो एक प्रणाम दिया है सभी का मिला जुलासर है कि आज आपके सामने पुरा दिखाई दे रहा है हम सांत बाजियों में रहने हम सांतिप्रिये लोग हैं तो सांति य लोग के मादम से अज हमारे उत्राखनाट की धर्ति ने बताया धर्ति वास्तविक तौरपर देब्हुमी है प्रंदु यदि यहां इस परकार की कुछ भार की ताकते आकर करके यहां सांतिब भंग करना चाहेंगी इस तरह का अथिक गया है और मैं जो हमारी पहाड की सांध वादिया सांध वादियों के बीच में सब कुछ देखने को मिला है यह एक बहुत अच्छा वाले संदेश है बहुत बड़े लंबे संगर्स के बाद आखिरकार आज 30 सितंबर 2021 को जो की खांट खाला में अवैद मस्जिद का जो निर्मान किया गया था जिसको हम एक मस्जिद का सिर्फ धाचा कह सकते हैं उसको आज जिला परसासन के द्वारा धुस्त कर दिया गया है निस्तनाबूत कर है उसके लिए मैं आपका साधर आभार करता हूं हमारे इस मुहीम से पहले हिंदू जागर्मंच के जितने भी हमारे कारे करता है पदादिकारी है बिश्व हिंदू पचत के जितने भी पदादिकारी है कारे करता है चाहिए वो बजरंग दल के पदादिकारी कारे करता है च एक जो कि धीरी बांद के लिए जो मस्जिद जो अवेर्द मस्जिद जो धीरी बांद के लिए एक बहुत बड़े खत्रे का संकेट बनी हुई थी उसको आज जिलापरसंद के द्वारा सासंद के द्वारा हटा दिया गया है इसके लिए मैं जिलापरसंद का भी और सासंद का पत्रगार बंदु है उन सभी को बहुत भॉत धन्यवाद करता हूं बहुत बहुत आबार प्रकड करता हूं कि उन्होंने इसको एक क्रांतिकारी रूप में लेकर एक टेली बांति कुरकषा में ईब बॉत बड़ी चूग बन रही थी उसको उस मस्जिद को उस अवैद मस्ज समय से एक समस्षा थी लोगों का कहना था कि यहां पर एक अबैद मजडित निर्बान हो रखा है और आज से लगबग जब देखा तो हटाया जा चुका है इस पर आपको कैसे लग रहा है और जिन लोगों इसमें सयोग किया उन लोगों को आप चाह संदेश देना चाहेंगे दिया गया थे प्रसासन के खिलाप की 21-22 सालों से यहां पर अवेद मजडित का निर्माण हुआ है और अवेद मजडित भी किस रूप में है कि टीरी डैम के ठिक 70 मीटर के दाएरे पर जो कि राष्ट्य सुरक्षा की दृष्टी से भी एक बहुत बड़ा मुद्दा है तो उसी राष्ट्य सुरक्षा की दिरिष्टी से भी यहां मजडित बहुत इलीगल थी और जब इनके नमाज होती है या जो भी इनके जुमें होते नमाज होती रमजान होती उस दोरान यहां पर अन्य राजों से भी बहुत तादाद में लोग आते थे ना तो उनका पुलिस वेरिविकेशन होता था ना तो किसी भी तरगी की कोई जानकारी हो जी तो राष्ट्र सुरक्षा की दिरिष्टी से देखते हुए हमने इस मजडित के खिलाब कुछ दिन पूर्व एक सांकेदिक धरना दिया था जिसमें हमारे काफी सारे सातियों ने हमारा बहुत समर्थन किया सइओ किया और मैं उन सभी लोगों को धन्यावात कहना चाता हूँ जिन लोगों ने इस राष्ट्र सुरक्षा के मुद्दे को एक अंतर राष्ट्र राष्ट्र इस तरह पर पहुंचाया और हमें इस कारिय को सफल करने में एक अपना आसरिवात के रूप में सइओ क इसंट्रें सधार्व कि दोरा आपको किती बती है सासंब बसम पताए कि तो यही कहना चाहता हूँ गवध मजचिद आज से अवेध नहीं ती यह कई अनुसांगें संगठनों द्वारा ग्यापल पर ग्यापन दिये जा रहे लेकिन परशासन के द्वारा किसी भी तरकी कोई कारेवाही नहीं हो रही थी तो हमें मजबूरन एक ऐसा धर्ना करना पड़ा जिससे परशासन को भी परशासन को भी हो साय और इस राश्ट सुरक् संगर्स करना होगा तभी कुछ हो सकता नहीं तो कुछ नहीं होगा आज जो हमारे एश्या का सबसे बड़ा बान तीर डाम है उसके बगल में समझे कपन का एक टीन सेट पे कपजा कर रहा था आज परशासन द्वारा वो तोड़ा गया यह बहुत पड़ी कुछी की बात है और जिन लोगों ने इसमें परत्यक्ष रूप से कानुन लड़ाई लड़ी वो लोग भी बदाई के पातर हैं समाज से हो और सबसे मैं यह कहना चाहूंगा जहां भी असामजिक तत्यों का इसे ठिकाने मिलते हैं उनको हटाने में पूरा समाज सहयोग करें क्योंकि यह लोग कब स्त्राष्टे के लिए बहुत बड़ा खत्रा बन जाएं इसका पता नहीं है इसलिए विस्तुंद परसत जीला इद्यक्ष के नाते सभी जो मेरे कारे करता हैं जोनोंने छोटे बड़े जो भी उन्होंने काम किया किसी ने धन्नापरदसन किया किसी ने ग्यापन दिया उन सभी लोगों को मेरा बहुत बहुत धन्यवाद जैसी रहा हूं खांड काला में जो मस्जिद है वो परेडन विभाग की प्रॉपटी पे है वहां पर परेडन विभाग की जमीन है और वहां की प्राइम लोकेशन पर प्रॉपटी है उसमें तीन अवैद कबजे पाए गया थे उनमें से एक मस्जिद मी थी एक कबजा उसमें से हटाया जा चुका है उसके लावा मस्जिद और टीएटीस का लेबर कैंप ने इनको हटाने के लिए नोटिस दिया गया है और आगे की कारवाई की जा दिया है